नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम लेकर आए हैं बच्चों के लिए एक बेहतरीन रेसिपी। इस रेसिपी को दोस्तों बच्चों को अगर एक हफ्ते तक एक चम्मच खिलाएंगे ना तो बच्चों का वज़न और दिमाग तेज होता है। बहुत ही सरल दोस्तों ये रेसिपी है, तो ज़रूर आप ट्राई कीजिएगा अपने बच्चों के लिए। इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर ड्राई फ्रूट को धुलेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर तीन बादाम ले लिया हूँ। इसके बाद दोस्तों तीन काजू ले लिया हूँ। इसके बाद दोस्तों मैंने यहाँ पर तीन मखाना के फूल ले लिया हूँ। इसके बाद दोस्तों मैंने यहाँ पर दो ले लिया हूँ छुहारा। छुहारा लेने के बाद दोस्तों छुहारा के बीज हमें निकाल लेना है दोस्तों। तो दोनों छुहारा के बीज निकालने के बाद अब हमें दोस्तों ड्राई फ्रूट को अच्छी तरह से धुल लेना है। तो अच्छी तरह से धो लेंगे दोस्तों, जो भी इसमें धूल होगी ना वो पानी में निकल जाएगा दोस्तों। और फिर उसके बाद दोस्तों एकदम फ्रेश पानी से इसको सभी ड्राई फ्रूट को दोस्तों डुबा देना है दो घंटे के लिए। जब तक ये अच्छी तरह से फूलता है तब तक हम दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट प्रोसेस में चलेंगे। तो उसके लिए मैं यहाँ पर एक बाउल ले लिया हूँ, इसमें हम ऐड करेंगे पोहा। तो पोहा दोस्तों बच्चों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है, क्योंकि पोहा में फाइबर और विटामिन की मात्रा ज़्यादा होती है। इसके बाद दोस्तों मैंने यहाँ पर दो चम्मच ओट्स लिया हूँ दोस्तों। ओट्स में दोस्तों यहाँ पर विटामिन से भरपूर होता है और बच्चों का जो विकास होता है ना, Braindevelopment के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है दोस्तों ओट्स। तो पोहा और ओट्स को मैं अच्छी तरह से दोस्तों धो लिया हूँ और धोकर मैं साइड में रख लिया हूँ। इसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर एक केला लेंगे और केला के छिलके उतार करके हम यहाँ पर ग्राइंडिंग जार में ऐड कर देंगे। तो केला को मैंने ग्राइंडिंग जार में ऐड कर दिया हूँ। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर लेंगे धुला हुआ पोहा और ओट्स, इसको भी दोस्तों हम यहाँ पर ग्राइंडिंग जार में ऐड कर देंगे और आधा कप दोस्तों पानी ऐड करके एकदम बढ़िया फाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों बढ़िया पेस्ट तैयार हो गया है दोस्तों। पेस्ट तैयार होने के बाद दोस्तों हमें पेस्ट को रख देना है साइड में। और दोस्तों दो घंटे के बाद दोस्तों अब हम यहाँ पर ड्राई फ्रूट की तरफ आ गए हैं। ड्राई फ्रूट ना बहुत ही बढ़िया फूल गए हैं। इसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर बादाम के छिलके उतार लेंगे। तो छिलके उतारने के बाद दोस्तों ग्राइंडिंग जार में बादाम और इसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर ऐड कर देंगे छुहारा। तो छुहारा के बीज हम पहले से निकाल करके रखे थे दोस्तों। इसके बाद दोस्तों काजू और मखाना को ऐड कर देंगे। फिर इसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर ले लेंगे मिल्क, मतलब दूध ले लेंगे। तो दूध को मैंने यहाँ पर एक चौथाई कप मैंने यहाँ पर दूध लिया हूँ दोस्तों और बढ़िया तरह से दोस्तों इसका भी हम फाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे।
तो तैयार करने के बाद दोस्तों अब हम यहाँ पर चलेंगे रेसिपी बनाने के लिए। तो उसके लिए मैं यहाँ पर एक बर्तन ले लिया हूँ। बर्तन में आधा कप पानी ऐड कर देंगे। पानी जब गर्म हो जाए तब हम यहाँ पर ड्राई फ्रूट और मिल्क का जो हम पेस्ट तैयार किए थे उसको ऐड कर देंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर पोहा और ओट्स और केले का जो हम पेस्ट बनाकर रखे थे साइड में उसको भी ऐड कर देंगे। तो सब चीज़ को दोस्तों अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और पाँच मिनट तक दोस्तों लो फ्लेम में सब चीज़ को दोस्तों पकाने के लिए छोड़ देना है। तो चम्मच से आपको दोस्तों इस तरह चलाते रहना है पाँच मिनट तक। तो बहुत ही बढ़िया दोस्तों आपकी ये रेसिपी तैयार हो जाएगी बच्चों के लिए। तो बच्चों को दोस्तों आपको देना है एक एक चम्मच आपको एक हफ्ते तक दोस्तों। तो अगर आप एक हफ्ते तक एक चम्मच आपको बच्चों को ये रेसिपी देते हैं खाने के लिए तो उनका वज़न और दिमाग तेज होगा दोस्तों। तो दोस्तों बच्चों को किस उम्र को देना है, तो ये बच्चों दोस्तों आपको नौ महीने से दो साल तक के बच्चों को ये आपको एक एक चम्मच खिलाना है, तभी दोस्तों उनका वज़न और दिमाग तेज होगा। कैसी लगी दोस्तों बच्चों की ये रेसिपी? अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा दोस्तों, क्योंकि हम ऐसा वीडियो लाते रहते हैं। तो फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो।